हेलो, नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल and good afternoon to all of you. जो भी लोग मुझे सुन रहे हैं, मेरा नाम उत्कर्ष सिंह है और मैं हूँ Targetsemester से। ठीक है, हम बात कर रहे हैं BA 3rd Semester की History की। ठीक है, ये बेसिकली, अ, फर्स्ट यूनिट है। ठीक है, BA 3rd Semester की, जहाँ भी आप लोग, अ, BA 3rd Semester UP में कोई भी यूनिवर्सिटी में पढ़ रहे होंगे, बेसिकली ये, अ, BA 3rd Semester जो सिलेबस है वो गोरखपुर यूनिवर्सिटी, सिद्धार्थ यूनिवर्सिटी और भी अन्य यूनिवर्सिटीज़ जहाँ पे MCQ मोड में एग्जामिनेशन होता है। ठीक है, तो जहाँ भी MCQ मोड में एग्जामिनेशन होते हैं वो उसके लिए ये बहुत ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है ये वीडियो लेक्चर। ठीक है, ये मेरा फर्स्ट क्लास है, बहुत सारे लोग होंगे मुझे जानते होंगे, बहुत सारे लोग होंगे मुझे नहीं जानते होंगे। ठीक है, लेकिन धीरे धीरे करके हम आज बात करेंगे यूनिट 1 के बारे में, BA 3rd Semester की History के पेपर के बारे में। ठीक है, इसी तरीके से हम अगले दिन आपसे यूनिट 2 लेकर आएंगे, यही सिलसिला आगे चलता रहेगा। ठीक है, ठीक है, आगे हम और भी सारी चीज़ों की बात करने वाले हैं। यूनिट 2 में हम बात करेंगे। तो जो पहला यूनिट स्टार्ट होता है BA 3rd Semester का, जैसा कि आपको पता है कि यार अब पूरा का पूरा MCQ मोड में हो गई है सारी चीज़ें, तो हमें क्या पढ़ना है, मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन में पढ़ने हैं। ठीक है, तो एक क्वेश्चन से हम कितने सारे नए नए क्वेश्चन बना सकते हैं, हम ये भी देखने का काम यहाँ पे करेंगे। ठीक है, चलिए स्टार्ट करते हैं, बहुत ज़्यादा टाइम लेके नहीं, मैंने बहुत छोटा रखा है, लगभग लगभग 25 क्वेश्चंस पहले वीडियो में है। ठीक है, बहुत कम है। तो पहला क्वेश्चन क्या है, पहला क्वेश्चन पढ़ते हैं, इधर हिंदी में लिखा गया है, इधर इंग्लिश में लिखा गया है। ठीक है, पहला क्वेश्चन है, भारत का प्रथम गवर्नर जनरल कौन था? Who was the first governor general of India? अब आपसे क्वेश्चन में क्या पूछा है, क्वेश्चन में आपसे पूछा है कि भारत का फर्स्ट गवर्नर जनरल कौन था। ठीक है, तो भारत का फर्स्ट गवर्नर जनरल अगर आपको पता होगा कि कौन है, तो भारत का फर्स्ट गवर्नर जनरल माना जाता है लॉर्ड विलियम बेंटिक को। ठीक है, यहाँ पे ए होगा लॉर्ड विलियम बेंटिक। ठीक है, तो first governor general of India is Lord William Bentinck. कुछ पहले हम इसका बैकग्राउंड देख लेते हैं। ठीक है, अगर हम बात करें पहले गवर्नर ऑफ बंगाल की, तो इनका नाम था सर चार्ल्स अय्यर।
ठीक है, लगभग लगभग 1700 से लेके 1701 तक बने थे, ठीक है। अच्छा, कई किताबों में governor, first governor of Bengal Robert Clive को माना जाता है, लेकिन वो जो जानकारी है वो ठीक नहीं है, ठीक है। जो ठीक जानकारी है वो ये है कि पहला गवर्नर बंगाल का कौन है? सर चार्ल्स अय्यर है, ठीक है। अगर आपको ये पता हो कि, अ, कैलकाटा को किसने फाउंड किया था, तो कैलकाटा को फाउंड किया था सर जॉब चार्नॉक ने। तो ये सर जॉब चार्नॉक के दामाद थे, इनका नाम था सर चार्ल्स अय्यर, ठीक है। तो कंपनी ने पहली बार इनको क्या बनाया था? गवर्नर बनाया था बंगाल का, ठीक है। चलो, अगर चार्ल्स अय्यर सपोज करो ऑप्शन में नहीं दिया हुआ है, ठीक है, तो आप यहाँ पे रॉबर्ट क्लाइव लिख सकते हैं। क्या लिख सकते हैं? रॉबर्ट क्लाइव लिख सकते हैं, ठीक है, क्लियर। चलो, इसी कड़ी में जब हम आगे बढ़ेंगे तो 1773 का रेगुलेटिंग एक्ट आएगा। क्या आएगा? 1773 का रेगुलेटिंग एक्ट आएगा। तो उस एक्ट में क्या किया गया है? उस एक्ट में जो गवर्नर ऑफ बंगाल है उसको प्रमोट करके गवर्नर जनरल ऑफ बंगाल कर दिया गया। क्या कर दिया गया है? गवर्नर जनरल ऑफ बंगाल, ठीक है। तो 1773 के रेगुलेटिंग एक्ट में गवर्नर ऑफ बंगाल को प्रमोट करके गवर्नर जनरल ऑफ बंगाल बना दिया गया, ठीक है। और जैसा आप जानते हैं कि ईस्ट इंडिया कंपनी की तीन प्रेसिडेंसीज थी, बॉम्बे, मैद्रास और, अ, कैलकाटा। तो कैलकाटा से उस समय सारा का सारा शासन हुआ करता था, तो कैलकाटा हेड था, तो यही है गवर्नर ऑफ बंगाल, इसीलिए लिखा गया है। तो यहाँ जब ये गवर्नर जनरल ऑफ बंगाल हो जाता है तो जो मद्रास प्रेसिडेंसीज और बॉम्बे प्रेसिडेंसीज होती हैं उन दोनों के जो गवर्नर होते हैं वो इसके अंडर में आ जाते हैं, ठीक है। तो first governor general of Bengal के बारे में हम बात करें तो ये कौन थे? ये थे सर वॉरेन हेस्टिंग्स, बहुत फेमस इंसान सर वॉरेन हेस्टिंग्स 1774 से लेके 1785 एडी तक रहे थे, ठीक है। चलो, अब इसके बाद हम आगे बढ़ेंगे तो अब एक और चार्टर एक्ट आएगा 1833 का, चार्टर एक्ट 1833 का। इस चार्टर एक्ट में जो गवर्नर जनरल ऑफ बंगाल है उसको प्रमोट करके गवर्नर जनरल ऑफ इंडिया बना दिया गया। क्या बना दिया गया? गवर्नर जनरल ऑफ इंडिया बना दिया गया, ठीक है। तो first governor general of India कौन है? लॉर्ड विलियम बेंटिक है, ठीक है। तो मैं यहां नाम लिख देता हूं लॉर्ड विलियम बेंटिक, ठीक है।
अभी तक यहाँ तक चीजें समझ में आई कि नहीं आई? ठीक है, समझ में आई, आई होप आपको सही चीज समझ में आई होगी। मैं एक एक चीज को बता रहा हूँ, आप कॉपी खोलिएगा और कॉपी में इसको नोट डाउन करते जाइएगा। ऐसा नहीं कि आप भाई आपने बस देखा और बंद कर दिया, नहीं, ऐसा नहीं करना आपको। आपको कॉपी में क्या करना है, नोट डाउन करते हुए चलना है, ठीक है। चलिए, तो ये first governor general of India कौन थे? लॉर्ड विलियम बेंटिक थे। यहाँ पे मैं नाम लिखा, यहाँ पे यही क्वेश्चन पूछा गया था, ठीक है। अब इसके बाद से रिवोल्ट ऑफ 1857 हुआ, उसके बाद से गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट 1858 आया। क्या आया? गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट 1858। इस गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट 1858 में ईस्ट इंडिया कंपनी का, जो इंग्लिश ईस्ट इंडिया कंपनी थी, उसको हटा दिया गया और अब इंग्लिश ईस्ट इंडिया कंपनी की जगह ब्रिटिश क्राउन भारत के ऊपर शासन करने का काम करता है, ठीक है। तो जब ब्रिटिश क्राउन आता है तो वो गवर्नर जनरल ऑफ इंडिया जैसा जो पद था उसको खत्म कर देता है और एक नया पद लाता है जिसको हम कहते हैं वॉइस रॉय ऑफ इंडिया। क्या कहते हैं भाई? वॉइस रॉय ऑफ इंडिया कहते हैं, ठीक है। वॉइस रॉय का मतलब होता है voice, vice royalty to the British crown, ठीक है। क्या कहते हैं? Vice royalty to the British crown, ठीक है। तो यहाँ पे हमें मिलता है अपना पहला वॉइस रॉय भारत का। कौन है फर्स्ट वॉइस रॉय ऑफ इंडिया? उनका नाम है लॉर्ड कैनिंग, ठीक है। तो आपको एक साथ यहाँ पे कितने सारे फैक्चुअल डाटा क्लियर हो गए, ठीक है। आप देख सकते हैं, कोई और मार्कर ले लेता हूं मैं। First question, who was the first governor of Bengal? तो कौन थे? सर चार्ल्स अय्यर है। अगर सर चार्ल्स अय्यर का नाम नहीं लिखा गया है तो आप रॉबर्ट क्लाइव को मार देंगे, ठीक है। चार्ल्स अय्यर है, अगर चार्ल्स अय्यर का नाम नहीं होगा तो आप क्या मार देंगे? रॉबर्ट क्लाइव मार देंगे, ठीक है। चलो, उसके बाद से जैसा आप जानते हैं कई सारी घटनाएं हुई। रॉबर्ट क्लाइव ने 1757 का बैटल ऑफ प्लासी हुआ था, उसको जिताया था, ठीक है। तो इन्होंने क्या किया, 1757 में बैटल ऑफ प्लासी को जिताया ईस्ट इंडिया कंपनी को, ठीक है। उसके बाद से रेगुलेटिंग एक्ट आया 1773 का। क्या आया? 1773 का रेगुलेटिंग एक्ट आया। इसमें क्या हुआ, इसमें गवर्नर ऑफ बंगाल को प्रमोट करके गवर्नर जनरल ऑफ बंगाल बना दिया गया। और first governor general of Bengal कौन है? सर वॉरेन हेस्टिंग्स है। कौन है? सर वॉरेन हेस्टिंग्स है, ठीक है। इसी कड़ी में फिर उसके बाद एक और एक्ट आया जिसको कहते हैं हम चार्टर एक्ट 1833। चार्टर एक्ट 1833 में क्या हुआ, गवर्नर जनरल ऑफ बंगाल को प्रमोट करके बना दिया गया गवर्नर जनरल ऑफ इंडिया। और ये पहला गवर्नर जनरल ऑफ इंडिया कौन था? लॉर्ड विलियम बेंटिक थे। कौन थे? लॉर्ड विलियम बेंटिक। उनका ऊपर भी यहाँ नाम लिखा गया, पढ़ सकते हैं, लॉर्ड विलियम बेंटिक, ठीक है। उसके बाद से रिवोल्ट ऑफ 1857 हुआ, उसके बाद से गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट 1858 लाया गया, ठीक है। <clears throat> गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट 1858 में पहला वॉइसरॉय भारत का कौन था? लॉर्ड कैनिंग। किसको बनाया गया? लॉर्ड कैनिंग को बनाया गया, ठीक है। तो यहाँ पे हमारे पास चार फैक्चुअल डाटा के क्वेश्चंस तैयार हो गए, ठीक है। चार क्वेश्चन बनाया और चार क्वेश्चंस के हमारे पास चार आंसर्स हो गए, ठीक है। पहला एक ये हो गया रॉबर्ट क्लाइव या चार्ल्स अय्यर हो गए, सर वॉरेन हेस्टिंग्स हो गए, फिर लॉर्ड विलियम बेंटिक हो गए और लास्ट में कौन हो गया? लॉर्ड कैनिंग हो गए, ठीक है। चलो <clears throat> चलिए मार्कर चेंज कर लेता हूं। अब क्या क्वेश्चन पूछा गया? क्वेश्चन पूछा गया who was the first governor general of Bengal. Bharat का बंगाल का पहला गवर्नर जनरल। इससे पहले हमने क्या देखा? गवर्नर जनरल, पहला गवर्नर जनरल इंडिया का। अभी हम क्या देखने वाले हैं? गवर्नर जनरल ऑफ बंगाल। तो first governor general of Bengal, जैसा कि आप जानते हैं, मैंने आपको बताया है, ये 1773 का जो रेगुलेटिंग एक्ट आया था, ठीक है, उसमें ये पारित किया गया कि गवर्नर जनरल ऑफ बंगाल होगा, ठीक है। तो गवर्नर जनरल ऑफ बंगाल, ठीक है, जी जी लिख देता हूं, जी जी समझ जाइएगा, ठीक है। प्लस इसके अलावा 4 एग्जीक्यूटिव काउंसिल मेंबर्स भी होने लगे, 4 एग्जीक्यूटिव काउंसिल मेंबर्स। इतना डिटेल में जानने की जरूरत नहीं है। अगर इनका नाम अगर आपको पता होगा, फिलिप फ्रांसिस है, जॉर्ज मानसन है, रिचर्ड बालवेल है, ठीक है। 3-4 मेंबर्स बेसिकली इसमें रहे थे। स्टार्टिंग के 4 हैं तो बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है। तो ये कहानी है। तो पहला गवर्नर जनरल ऑफ बंगाल कौन बनाया गया है? वॉरेन हेस्टिंग्स बनाया गया है। कौन बनाया गया है? वॉरेन हेस्टिंग्स बनाया गया, ठीक है। अच्छा, ये वॉरेन हेस्टिंग में और लॉर्ड हेस्टिंग में बच्चों कंफ्यूज मत होना। जो लॉर्ड हेस्टिंग्स हैं ये दूसरे हैं, इनका पूरा नाम है फ्रांसिस हेस्टिंग, ठीक है। ये 1813 से हो लेकर के 1823 एडी तक ये बनते हैं, ये दूसरे हैं, ठीक है। लॉर्ड हेस्टिंग दूसरे हैं और ये कौन है? ये वॉरेन हेस्टिंग्स है, ठीक है। तो वॉरेन हेस्टिंग्स और लॉर्ड हेस्टिंग में कंफ्यूज मत होइएगा, ठीक है। चलो आगे बढ़े, हाँ चलो।
निम्नलिखित में से किस यूरोपियों ने भारत में सबसे पहले अपना व्यापार फैलाया और प्रभावित किया? Which of the following Europeans first expanded influences their trade in India? तो भारत में सबसे पहले कौन आए थे? सबको पता है पोर्टुगीज सबसे पहले आए थे, ठीक है। <clears throat> जैसा कि आपको पता है 1498 में वास्को डी गामा भारत आए थे और ये कहाँ उतरे थे? कैलिकट, केरला में एक जगह है, इसको कैलिकट कहते हैं, मॉडर्न डे का कोंजी कोड कहा जाता है, ठीक है। तो ये वहां पे आए थे। वो कहानी आपने सुनी होगी, 1453 में कॉन्स्टेंटिनोपल का पूरी तरीके से फॉल हो गया। उसके बाद नई नई ज्योग्राफिकल डिस्कवरीज होने लगी ऑल ओवर वर्ल्ड में, तो एक नया रास्ता खोजा गया अफ्रीका के नीचे से, ठीक है, यूरोप के एक मुहाने से लेकर के अफ्रीका के नीचे से फिर अरेबियन सी आने का एक नया रास्ता खोजा गया। और वो रास्ता किसने खोजा? वास्को डिगामा ने खोजा 1498 में। कहाँ पे? कैलिकट में। कैलिकट को मॉडर्न डे का कोंजी कोड कहा जाता है। ये कहाँ पे है मॉडर्न डे में? केरला में है, ठीक है। वहां का जो शासक था वो एक हिंदू शासक था जिनका नाम था जैमोरिन। क्या नाम था उनका? किंग जैमोरिन, ठीक है। हल्का सा मैं नर्वस हूँ, बेसिकली मेरा पहला लेक्चर है जो कि यूट्यूब पे जाएगा और MCQ वाली सीरीज का, इसलिए हल्का सा मैं नर्वस हूँ, ठीक है। आगे से आप मेरी क्लासेस करेंगे तो इससे भी ज़्यादा आपको फ्रैंकनेस मिलेगी मुझ में और भी अच्छे से मैं पढ़ाऊंगा, ठीक है। चलिए, हाँ मैंने क्या बताया, 1498 में वास्को डी गामा आए कैलिकट में, कोंजीकोड केरला में आए, किंग जैमोरिन के दरबार में आए। किंग जैमोरिन ने बहुत अच्छा शासक हुआ करता था, कई इतिहासकार लिखते हैं इसके आर्मी कम से कम पचास हजार की आर्मी इसके पास थी, ठीक है। तो बेसिकली ट्रेड के पर्पज से आया था, कुछ सामान खरीदने के लिए आया था। जैसे क्या सामान हो सकता है? कॉटन क्लोथ्स, ठीक है, सिल्क क्लोथ्स, इसके अलावा गरम मसाले, स्पाइसेस, ठीक है। तो ये क्या खरीदने आया था? ये कॉटन क्लोथ्स खरीदने आया था, सिल्क क्लोथ्स खरीदने आया था, और इसके लिए गरम मसाला या क्या कहते हैं इसको, स्पाइसेस, ठीक है, हिंदी में गरम मसाला और यहाँ पे स्पाइसेस कह सकते हैं। क्योंकि जो मसाले जो होते हैं ना, क्योंकि देखो वो यूरोप बहुत ठंडा जगह है, बहुत वहाँ पे बर्फ गिरती है, तो अपने जो मीट होता है, रॉ मीट होता है, उसको प्रिजर्व करने के लिए उनको अच्छे मसालों की ज़रूरत थी।
तो अच्छे मसाले वहाँ पे नहीं मिलते थे, तो उसके लिए उनको और कंट्रीज जाना पड़ता था मसालों के लिए, ठीक है। तो स्पाइसेस या फिर गरम मसाला, इनके लिए कौन आया था? वास्को डी गामा आया था। इसका क्या मोटिव था? सबसे बड़ा मोटिव क्या था? इन सारे सामानों को खरीदना भारत से और इनको ले जाकर अपनी कंट्री वापस बेच देना, ठीक है। और जब इन तीन सामानों को या इन सामानों को ले गया और वहां बेचा तो इसको 60 टाइम ज्यादा क्या हुआ? मुनाफा हुआ। 60 टाइम्स, 60 टाइम क्या हुआ इसको? मुनाफा हुआ, ठीक है। और क्या बता सकते हैं हम? पहली फैक्ट्री के बारे में बात कर सकते हैं, फर्स्ट फैक्ट्री। अच्छा, ये फैक्ट्री पहले तो एक चीज समझ लो यहाँ पे, ये फैक्ट्री मॉडर्न डे की फैक्ट्री की तरह नहीं है। ऐसा नहीं है यहाँ बड़ी बड़ी मशीनें लगाई गई हैं, ऐसा कुछ नहीं है, ठीक है। यहाँ पे कोई बड़ी मशीन वाला कोई कॉन्सेप्ट नहीं है। यहाँ पे एक गोदाम है और गोदाम में ये जो पोर्टुगीज हैं या पुर्तगाल के जो लोग हैं, जो व्यापारी हैं, वो अपने सामान को बस रखते हैं, उसी को क्या कहा जाता है? फैक्ट्री कहा जाता है, ठीक है। तो पहली फैक्ट्री जो बसाई गई है वो कोचीन में लगाई गई। फर्स्ट फैक्ट्री कहाँ लगाई गई? कोचीन में लगाई गई, ठीक है। उसी तरीके से हम बात करें सेकंड फैक्ट्री की, तो सेकंड फैक्ट्री इनकी लगाई गई कहाँ पे? कुन्नूर में लगाई गई, ठीक है। अगर मुझे ईयर गलत याद नहीं आ रहा है तो मुझे लग रहा है आ, ये 1503 में है और ये 1505 में है, ठीक। आपको फर्स्ट फैक्ट्री याद रखनी है, सबकी फर्स्ट फैक्ट्री कहाँ पे हुई, इंग्लिश की फर्स्ट फैक्ट्री कहाँ लगी, फ्रेंच की कहाँ लगी, डच की कहाँ लगी, ठीक है। जहाँ पे फर्स्ट वर्ड आया आपको वो हमेशा तैयार करके रखना है, ठीक है। चलो यहाँ तक समझ गए। क्वेश्चन क्या पूछा था? Which of the following European first expanded influence the trade in India. सबसे पहली बार कौन आए? पोर्टुगीज आए। पोर्टुगीज में कौन आया? 1498 में इसका नाम था वास्को डी गामा। चलो ठीक है, यहाँ तक समझ गए चीजें, ओके ठीक है, यहाँ तक आई चीजें, आई होप आपको चीजें समझ में आ गई होंगी। आगे बढ़ते हैं इसी कड़ी में। चलो क्या लिखा है question, who discovered the sea route to India. तो भाई लैंड रूट तो पहले था, लैंड रूट कौन सा वाला पहले था? अगर आपको याद हो, वो मेडिटेरियन सी हो करके, वो ब्लैक सी हो करके, वो रेड सी हो करके, ठीक है, वो गल्फ ऑफ पर्शिया बंग जो खाड़ी हुआ करती है, फारस की खाड़ी, वो हो करके, फिर उसके बाद अरेबियन सी।
तो पहले जो सी रूट था जिसपे कॉन्स्टेंटिनोपल, मतलब जो कॉन्स्टेंटिनोपल के महाने पे पड़ता था, जिसपे टर्क्स ने कंट्रोल कर लिया था पूरी तरीके से, तो वो ये वाला सी रूट था। अब एक नया सी रूट खोजा गया, इसको कहा गया Cape of Good Hope route. वो किसने खोजा था? वास्को डी गामा ने खोजा, ठीक है। तो who discover the sea route to India, किसने खोजा? वास्को डी गामा ने खोजने का काम किया था, ठीक है। हम जब चैप्टर पढ़ेंगे ना तो हम इसको और डिटेल्ड में समझने का काम करेंगे, ठीक है। जब हम अराइवल ऑफ यूरोपियंस इंडिया पढ़ेंगे तो बहुत डिटेल्ड में हम इसे पढ़ेंगे, क्या हुआ, कैसे हुआ, ठीक है। देखिए कोई भी चीज़ आ, ऐसा नहीं है कि अगर मैं कुछ ज़्यादा आपको बता दे रहा हूँ तो वो आपके काम की नहीं है। हर चीज़ आपके काम की है, ये आपकी नॉलेज को कहीं ना कहीं इन्हांस करेगी। ऐसा ही नहीं है कि यही सिर्फ इतना ही है, नहीं, इसके अलावा भी बहुत सी चीज़ें हैं। लेकिन इम्पॉर्टेंट क्या है कि इम्पॉर्टेंट ये कि हमें कौन सी चीज़ कहाँ पे पढ़ानी है और कहाँ पे हमें कौन सी चीज़ नहीं पढ़ानी है, ठीक है। इतना देख लीजिएगा एक बार। चलो, जब 17 मई 1498 में वास्को डी गामा कालीकट में उतरा तो किसने उसका स्वागत किया? मैंने बताया तो वहां के एक हिंदू शासक थे, हिंदू रूलर थे, जिनका नाम था जैमोरिन। उन्होंने क्या किया? स्वागत किया, किंग जैमोरिन। ये कौन है? एक हिंदू किंग है, ठीक है। जैमोरिन नाम से कई लोग को लगता है कि ये क्या है, ये कोई क्रिश्चियन है, लेकिन ये कोई क्रिश्चियन नहीं है। ये जो जैमोरिन है ना भाई, वो जैमोरिन एक टाइटल है। जैमोरिन क्या है? एक टाइटल है, ठीक है। चलो आगे बढ़ते हैं। When did Vasco da Gama come to in India? Vasco da Gama Bharat कब आया? वास्को डी गामा 1498 में भारत आया, सब जानते हैं ये चीज को, ठीक है। चलो, कौन वे पुर्तगाली नेता था जिसने ब्लू ब्लू वाटर पॉलिसी को स्टार्ट किया? ब्लू स्टार पॉलिसी लिखा है, इसको ब्लू वाटर की पॉलिसी कहते हैं, ठीक है। शांत जल की नीति हिंदी वाले लोग के लिए शांत जल की नीति कहा जाता है, ठीक है, ब्लू वाटर पॉलिसी। तो जैसा कि आप जानते हैं कि सबसे पहला जो कि गवर्नर बनाया गया था पोर्टुगीज में, वो कि फ्रांसिस्को डी अल्मीडा को बनाया गया था, ठीक है। किसको बनाया गया था? फ्रांसिस्को डी अल्मीडा। तो फर्स्ट नंबर पे कौन आया?
फ्रांसिस्को डी अल्मीडा, ठीक है। फ्रांसिस्को डी अल्मीडा सबसे पहले आया, इसको लगभग लगभग तीन साल के लिए बनाया गया था, तो 1505 से लेके 1509। अच्छा, आप कहेंगे मैंने यहाँ पे बोला, सर आपने बोला तीन साल, आपने लिखा क्यों चार साल यहाँ पे, ठीक है। तो एक साल वो रुक गया था। इसके अगले वाला जो गवर्नर है अल्फोंसो डी अल्बुकार, ठीक है, वो उसके लिए रुक गया था, उसको जेल में डाल दिया था, ठीक है। बड़ी लंबी कहानी है, किसी और दिन सुनाऊंगा। 1508 में कुछ हुआ था, बेसिकली इसके बेटे की मृत्यु हो गई थी, ठीक है। तो उससे बदला लेने के लिए इसने क्या कहा कि नहीं मैं बदला जरूर लूंगा। तो उन लोगों से बदला लेने के लिए 1508 और 1509 में भी ये क्या रहा, गवर्नर रहा पोर्टुगीज का, अपने पद को नहीं छोड़ा। और जब उन लोग को हरा दिया तब इसने अपने पद को छोड़ा, ठीक है। उसके बाद कौन आया, अल्फोंसो डी अल्बुकार्क है, ठीक है। तो अगर आपसे पूछा जाए कि Francisco de Almeida, Francisco de Almeida क्या है, फाउंडर है पोर्टुगीज कंपनी का, ठीक है, founder of Portuguese company in India, ठीक है। तो ये कौन है, ये फाउंडर है, founder of Portuguese governor, founder of Portuguese, पहला पोर्टुगीज गवर्नर है, इसको फाउंडर हम मानते हैं, ठीक है। इसी ने एक पॉलिसी लाई थी जिसको कहते हैं ब्लू वाटर पॉलिसी। क्या कहा जाता है, ब्लू वाटर पॉलिसी कहते हैं। अब ब्लू वाटर पॉलिसी क्या होती है, बेसिकली देखो, अरेबियन सी भारत में क्या पड़ता है, इंडियन ओशन अरेबियन सी पड़ता है। तो अरेबियन सी और बे ऑफ बंगाल, ये जो इंडियन ओशन है पूरा ना का पूरा, ये समझो जैसे कि फॉर एग्जांपल ये देखो, ये इंडिया है, अगर हम देखें तो इधर क्या पड़ेगा, इधर अरेबियन सी है ये इधर, और इधर क्या है, बे ऑफ बंगाल है, बंगाल की खाड़ी है, ठीक है। तो ये पूरा क्या है, ये पूरा इंडियन ओशन है, ठीक है। तो अगर किसी को भी जाना होता था तो किसी को भी जाने के लिए परमिशन लेना पड़ता था पोर्टुगीज से, बिना उसकी परमिशन से वो नहीं जा सकते थे। तो इनकी ऐसी नीति थी, पैसा उनको देना पड़ता था पोर्टुगीज को, जब पैसा ये देंगे तो वो क्या करेंगे, वो उनको सेव करेंगे और पूरा का पूरा जो भी इंडियन ओशन के ऊपर पूरा पूरा नियंत्रण होगा वो इनका होगा। किसका होगा, पोर्टुगीज का होगा। फिर पोर्टुगीज उन्हें कोई भी जो भी हमला होगा, समुद्री डाकू होंगे, उन सबसे क्या करेंगे, सेव करने का काम करेंगे। तो ब्लू वाटर पॉलिसी कहा जाता है, शांत जल की नीति कहा जाता है। इसके बाद एक और पॉलिसी आएगी जिसको हम कैफाइल सिस्टम भी कहेंगे।
या कार्टेज सिस्टम भी कहेंगे, ठीक है। तो इसी का इसी का नेक्स्ट रूप है, क्या है? कार्टेज सिस्टम, ठीक है। बेसिकली दोनों एक ही चीज होते हैं, लेकिन कार्टेज सिस्टम में और रूल्स एंड रेगुलेशन ज्यादा होते हैं, ठीक है। यहाँ तक कि ये ब्लू वाटर पॉलिसी या कार्टेज सिस्टम को अगर मैं आपको सही बताऊं तो अकबर भी माना करता था, अकबर भी कार्टेज सिस्टम को फॉलो करता था और अकबर भी क्या करता था, पैसे देता था पोर्टुगीज से पास लेने के लिए। इसका मतलब हम ये समझ सकते हैं कि पूरे के पूरे इंडियन ओशन पे उस समय सबसे ज़्यादा कंट्रोल किसका था, पोर्टुगीज लोग का था, ठीक है। तो ब्लू वाटर पॉलिसी किसने लेकर आया, अगर इसका आंसर हम देखेंगे तो फ्रांसिस्को डी अल्मीडा लेकर के आया था। कौन लेकर आया था? फ्रांसिस्को डी अल्मीडा लेकर आया था। कोई डाउट अभी तक आपको नहीं ना? चलो, इतना अगर नोट करना चाहो कहीं तो नोट भी कर सकते हो आप। एक और इंसान का नाम लिखा है, इसका नाम है अल्फोंसो डी अल्बुकर्क। क्या नाम लिखा है? अल्फोंसो डी अल्बुकर्क। अब ये बहुत मेन इंपॉर्टेंट इंसान है, ये बेसिकली 1509 से लेकर के 1515 तक रहा, ठीक है। अब आपने बोला कि क्यों तीन साल, सब तो तीन साल रहे थे, अब ये तीन साल क्यों नहीं रहा था, 1515 तक रहा। मैंने बहुत ढूंढा, कभी पढ़ा, लेकिन मुझे पता नहीं चला क्यों ये 1515 तक रहा, ठीक है। तो अल्फोंसो डी अल्बाकार को अल्बुकर्क को रियल फाउंडर माना जाता है पोर्टुगीज कंपनी का, real founder of Portuguese company. तो अगर आपसे पूछा जाए who was called the real founder of the Portuguese company, तो कौन होगा? अल्फोंसो डी अल्बुकर्क होगा। वैसे इस क्वेश्चन का आंसर क्या है, which Portuguese leader started the blue water policy. यहाँ पे स्टार नहीं होगा, यहाँ पे वाटर होगा, ठीक है, गलती से स्टार लिख दिया है। यहाँ पे ब्लू वाटर पॉलिसी होगी, किसने स्टार्ट किया था, इसका आंसर होगा फ्रांसिस्को डी अल्मीडा, ठीक है। जब हम पढ़ेंगे एडवेंट ऑफ यूरोपियंस तो इनके बारे में, हम सबके बारे में डिटेल में पढ़ेंगे। अल्फोंसो डी अल्बुकर्क, ठीक है, Francisco de Almeida, Nino da Cunha, Gusmao da Ninho, बहुत सारे लोग हैं, ठीक है। चलो इसी कड़ी में आगे बढ़ेंगे, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। पुर्तगाली व्यापारी गोवा की भूमि पर पहली बार किस सदी में आए थे? किस सदी में पहली बार कहाँ पे आए थे? गोवा की भूमि पर पहली बार किस सदी में आए? In which century did Portuguese traders comes to the land of Goa? Simple सा आंसर फिफ्टींथ सेंचुरी होगा। आप जानते हैं कब आए थे? 1498 में आए थे, ठीक है। आए कब थे? 1498 में आए थे। तो जो 15वीं शताब्दी अगर हम लेते हैं किसी चीज को, तो हम कहाँ से करते हैं काम? हम बेसिकली 1400 एंड 1400 से लेके 1499 एडी तक के टाइमलाइन को मानते हैं, ठीक है। तो 1400 से लेके 1499 का जो भी टाइमलाइन होगा उसको क्या कहेंगे हम? फिफ्टीन सेंचुरी कहेंगे।
पंद्रहवीं शताब्दी, ठीक है। जैसे हम आज क्या कहते हैं, हम कहते हैं हम ट्वेंटी फर्स्ट सेंचुरी में हैं। क्या कहा जाता है, मैं क्या हूँ, क्या कहा जाता है, हम ट्वेंटी फर्स्ट सेंचुरी में। ट्वेंटी फर्स्ट सेंचुरी मतलब क्या, अभी हम कौन से सन में, ट्वेंटी ट्वेंटी फोर में अब हैं, तो हम ट्वेंटी ट्वेंटी फोर में हैं, हम क्या कह रहे हैं, हम कौन सी सेंचुरी में हैं, ट्वेंटी फर्स्ट सेंचुरी में, ठीक है। समझ गए? बहुत छोटी छोटी चीजें हैं, लेकिन ये वीडियो बेसिकली ट्वेल्थ के बच्चे देखते हैं और भी कई सारे लोग देखते हैं, तो बेसिक बेसिक चीज़ों को भी मैं समझाते चल रहा हूँ कि आपको एक अंडरस्टैंडिंग उसके बारे में क्रिएट हो, ठीक है। चलो यहाँ तक समझ गए। आंसर क्या है इसका, फिफ्टीन सेंचुरी है, यहाँ पे भी फिफ्टीन होगा, ठीक है। पुर्तगाली व्यापारी गोवा की भूमि में पहली बार किस सदी में आए थे, तो वो क्या होगा, फिफ्टीन हंड्रेड सेंचुरी, ठीक है। फोर्टीन हंड्रेड से लेके फोर्टीन नाइनटीन को फिफ्टीन सेंचुरी कहते हैं। जैसे दो हज़ार चौबीस चल रहा है तो बीस चल रहा है, बीस मतलब ट्वेंटी फर्स्ट सेंचुरी, तो ये क्या होगा, ट्वेंटी फर्स्ट सेंचुरी है, तो दो हज़ार से लेके दो हज़ार निन्यानवे तक का टाइमलाइन मैं जो समझाना चाह रहा हूँ आप वो समझ रहे हो कि नहीं। दो हज़ार से लेके दो हज़ार निन्यानवे तक का टाइमलाइन को क्या कहते हैं, ट्वेंटी फर्स्ट सेंचुरी कहते हैं, ठीक है। चलो आपको मजा आ रहा है कि नहीं आ रहा है मुझे ये बताइए, समझने में मेरे साथ मजा आ रहा है कि नहीं। ऐसे ही मैं क्लासेस भी लेता रहूँगा आपकी, ठीक है, बी ए फर्स्ट सेमेस्टर की, थर्ड सेमेस्टर की, सेकंड, फोर्थ, सारे के सारे सेमेस्टर्स की ऐसे ही मैं क्लासेस भी लेता रहूँगा। तो ये जस्ट मेरा एक इंट्रोडक्शन है पढ़ाने का, इससे आप मेरे बारे में समझ सकते हैं कि मैं कैसा पढ़ाऊँगा, ठीक है। तो इससे आप मतलब जज कर सकते हैं, जज तो नहीं कह सकते लेकिन इससे आप अंदाजा लगा सकते हैं कि मैं पढ़ाता कैसा हूँ, ठीक है। चलो हम्म, why did when did the Portuguese taken over the Goa? Goa को कब लिया था? गोवा की राजधानी कैपिटल सबको पता है भाई, पेनेजी होती है, ठीक है। तो गोवा को किस सन में लिया था? तो गोवा को लिया था उन्होंने पंद्रह सौ दस एडी में। किस में लिया था? पंद्रह सौ दस एडी में। किससे लिया था वो ज्यादा इंपॉर्टेंट है। तो बीजापुर सल्तनत के वहां के जो शासक थे बीजापुर सल्तनत के, वो गोवा किसके अंडर में आता था? बीजापुर सल्तनत के अंडर में आता था। वहां के शासक थे आदिल शाह। तो आदिल शाह बेसिकली नाम नहीं है, वो टाइटल हुआ करता था वहां के शासक का, आदिल शाह। फिर एक जगह के निजाम शाह होता था, कुतुब शाह होता था, अलग अलग जगह के लोग का, ठीक है। जैसे अहमदनगर के हम किंगडम को देखेंगे, ठीक है, तो वहां पे निजाम शाह है, गोलकुंडा में देखेंगे तो कुतुब शाह है, ठीक है। तो आदिल शाह से पंद्रह सौ दस में पोर्टुगीज ने क्या किया, गोवा को छीन लिया, ठीक है। अब गोवा को छीनने का सबसे बड़ा कारण क्या था, सबसे अगर मेन रीजन बताएं, ठीक है, तो मेन रीजन था for the trade monopoly of horse, ठीक है, for the trade monopoly of horse, ठीक है। देखो गोवा में सबसे अच्छे घोड़े पाए जाते थे, हॉर्स पाए जाते थे, और गोवा का आप जानते हैं तटीय इलाका है, कोस्टल एरिया भी है गोवा, ठीक है। तो हॉर्स पे कंट्रोल करने के लिए भारत से हॉर्स को खरीद करके और सारी यूरोपियन कंट्रीज में एक्सपोर्ट करने के लिए क्या किया जाता था, हॉर्स को खरीदा गया। और हॉर्स का जो मुख्य केंद्र था उस समय वो क्या था, उस समय का गोवा था, ठीक है, समझ गए। सबसे मेन कारण क्या था, ठीक है, आई होप आपको सारी बातें समझ में आ रही होंगी। तो मेन रीजन क्या था, for the trade monopoly of the horse, ठीक है। चलो, किससे लिया था, बीजापुर सल्तनत के आदिल शाह से लिया था। ये अपने आप में बहुत बड़ी सक्सेस है, कई लोग को ये बेसिकली दिखाई नहीं पड़ता, लेकिन ये अपने आप में सच बता रहा हूँ बहुत बड़ी सक्सेस है, क्योंकि ये बहुत पावरफुल सल्तनत थी आदिल शाह, साउथ इंडिया की मानी जाती थी। चलो यहाँ तक आपको चीज़ समझ में आ गई, आगे बढ़ते हैं। चलो कोई क्वेश्चन लिखा है, Who remark about the East India Company that the company is an anomaly but it is a part of system where everything is an anomaly? Who remark about the East India Company that the company is an anomaly but it is a part of the system where everything is anomaly? Hindi में पढ़ते हैं, किसने ईस्ट इंडिया कंपनी के बारे में टिप्पणी की है कि कंपनी एक असंगति है परंतु यह उस व्यवस्था का भाग है जहां सब कुछ ही असंगत है। किसने कहा है यह स्टेटमेंट? ठीक है, तो ये बैबलिंगटन मैकाले साहब ने कहा है। किसने कहा है? बैबलिंगटन मैकाले साहब ने कहा है, ठीक है। First education committee basically Macaulay minute 1835 में आया, वो इन्हीं के द्वारा दिया गया था। पूरा नाम बहुत बड़ा इनका, थॉमस बैबलिंगटन मैक्यूले नाम था, ठीक है। इनका एक फेमस कोटेशन बताया जाता है, ये कहते हैं कि, अ, जो भारत का मतलब यूरोप का जो एक शेल्फ है किताबों का, वो भारत के पूरी ज्ञान परंपरा और पूरे के पूरे अरब्स की ज्ञान परंपरा से बहुत ऊपर है, ठीक है। यूरोप का सिर्फ एक शेल्फ, किताबों का एक जो शेल्फ है यूरोपियंस का, उसका एक शेल्फ पूरे के पूरे इंडिया, पूरे के पूरे, अ, जो मुस्लिम्स का जो भी, अ, लिटरेचर रहा है, कल्चर रहा है, उससे बहुत आगे है। ये कौन कहता है? मैकाले साहब कहते हैं, मैकाले माइन्यूट 1835 में, ठीक है। ये पहला एजुकेशन रिफॉर्म लाने की कोशिश करते हैं लेकिन ला नहीं पाते। इसमें एक बहस चल जाती है जिसको हम कहते हैं एंग्लिश और ओरिएंटलिस्ट, ठीक है।
इन्होंने एक थियोरी दी थी जिसको हम कहते हैं डाउनवर्ड फिल्ट्रेशन थियोरी, बहुत इंपॉर्टेंट है डाउनवर्ड फिल्ट्रेशन थियोरी, ठीक है। ये भी कौन दिया था? इन्होंने ही दी थी, ठीक है। एंग्लिस और ओरिएंटलिस्ट डिबेट चली बहुत सालों तक, बाद में जाकर के एंग्लिस जीत गए थे, एक परसेंट लोग थे एंग्लिस, वो जीत गए थे। अब ये सब होता क्या है ये हम आपको डिटेल में बाद में बताएंगे, अभी नहीं, ठीक है। जब मैं क्लास लूंगा एजुकेशन कमीशन मॉडर्न हिस्ट्री में कराऊंगा तो वहां हम डिटेल में इसके बारे में बताएंगे, ठीक है। चलो बस एक बार इसे चाहो तो ऐसे नोट कर लेना इसको, ठीक है। ये डाउनवर्ड फिल्ट्रेशन थियरी भी पूछता है कि डाउनवर्ड फिल्ट्रेशन थियरी किसने दी है, तो मैकाले साहब ने दी है, ठीक है। ये 1833 का जो चार्टर एक्ट हुआ था उसमें लॉ मेंबर थे, ठीक है। चार्टर एक्ट 1833 में क्या थे? लॉ मेंबर थे, इनको भी इंक्लूड किया गया था। तीन लोग बनते थे छह एग्जीक्यूटिव काउंसिल ऑफ मेंबर्स में से, प्लस वन एक और इनको लॉ मेंबर के तौर पे शामिल किया गया था, ठीक है। चलो और भी बहुत कुछ है लेकिन हम बाद में बात करेंगे। चलो, अंग्रेजी शासन काल में भारत का कौन सा क्षेत्र अफीम उत्पादन हेतु प्रसिद्ध था? बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, ठीक है। अफीम उत्पादन के ओपियम के लिए, ओपियम के लिए या वॉर हो गया चाइना में, आपको जानते हैं चाइना में वॉर हो गया, first opium war, second opium war, world history का टॉपिक आप पढ़े होंगे, ठीक है। तो ओपियम के लिए सबसे फेमस कौन सा था? ओपियम मतलब होता अफीम। अफीम आप जानते हैं एक प्रकार का नशा होता है, ठीक है। अफीम के पौधे होते हैं, वो कहाँ पे है? बिहार है, ठीक है। और ये बीपीएससी जो लोग भी देते हैं ना, बीपीएससी बिहार पीसीएस जैसे पेपर्स, उसके में का बहुत फेवरेट क्वेश्चन है। चलो आगे बढ़ेंगे। From that, from whom did the British East India Company taken Bombay? बहुत बढ़िया क्वेश्चन बच्चों, क्या क्वेश्चन पूछा गया है, हिंदी में पढ़ लेते। ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी ने बंबई किससे लिया था? तो क्या क्वेश्चन क्या पूछा है? ईस्ट इंडिया कंपनी ने बंबई ली थी पोर्टुगीज से। अब इसके पीछे की कहानी है वो दो मिनट सुन लो, ठीक है। तो 1661 या 62 एडी में जो दो लोग थे, एक तो पुर्तगाल की राजकुमारी थी और एक इंग्लैंड के शासक थे। तो इंग्लैंड के जो शासक थे उनका नाम था चार्ल्स टू, ठीक है। और जो कि पोर्टुगीज की जो राजकुमारी थी उनका नाम था कैथरीन ब्रेगेंजा, कैथरीन ब्रैगेंजा, ठीक है। कैथरीन ब्रैगेंजा और चार्ल्स टू ने शादी कर ली किस ईयर में? 1662 एडी में। और इसी कारणवश ब्रिटेन को बॉम्बे को दे दिया गया, ठीक है। बॉम्बे किसको दे दिया गया? ब्रिटेन को दे दिया गया है, ठीक है। किसको दे दिया गया? अभी ईस्ट इंडिया कंपनी को नहीं दिया गया, अभी किसको दिया गया है? ब्रिटेन के राजा को दे दिया गया, चार्ल्स टू को दे दिया गया, ठीक है। तो बॉम्बे किसको दे दिया गया? चार्ल्स टू को दे दिया गया, ठीक है। यहां तक चीजें कंफर्म। चलो अब इसी में 1668 में जो ब्रिटेन के राजा थे, इनका नाम था चार्ल्स टू, उन्होंने 10 पाउंड पर ईयर पर 1668 में 10 पाउंड पर ईयर पे इसको दे दिया, किसको? इसको दे दिया ईस्ट इंडिया कंपनी को। यही लिखा है, क्या लिखा है? ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी को दे दिया। 1668 में इन्होंने 10 पाउंड पर ईयर पे ये जो चार्ल्स टू है, राजा है ब्रिटेन के, उन्होंने किसको दे दिया? बॉम्बे ईस्ट इंडिया कंपनी को दे दिया गया, इंग्लिश ईस्ट इंडिया कंपनी, ठीक है। तो अगर हम बात करें कि यहाँ पे पहले कौन गवर्नर बनाए गए, उनका क्या नाम था, तो उनका नाम था जॉर्ज ऑक्सीडन। क्या नाम था? जॉर्ज ऑक्सीडन, ठीक है। वैसे अगर 1661 62 में जब शादी हो गई तो बॉम्बे को क्या हुआ? बॉम्बे को दहेज में दे दिया गया। तो कैथरीन ऑफ ब्रैगेंजा क्या थी? ये पुर्तगाल की राजकुमारी थी, पोर्टुगीज राजकुमारी थी, और ये कहाँ के शासक थे? ये ब्रिटेन के शासक थे। तो भाई दहेज वाली प्रथा तो बहुत पुरानी चली आ रही है, तो दहेज के रूप में पोर्टुगीज ने ये किसको दे दिया? ब्रिटेन को दे दिया, ठीक है। कहानी आप समझ गए होंगे। तो यहाँ पे 1662 में जब चार्ल्स द्वितीय को दिया गया तो ब्रिटेन ने पहला गवर्नर अब्राहम शिपमैन को बनाया गया, लेकिन इंग्लिश ईस्ट इंडिया कंपनी की तरफ से जो पहला गवर्नर बनाया गया वो जॉन ऑक्सीडन को बनाया गया, ठीक है। अगर हम बॉम्बे के बारे में बेसिकली बात करें तो सेवन आइलैंड्स को मिलाकर के बॉम्बे को बनाया गया है। माहे, कोलाबा, लिटिल कोलाबा, ठीक है, विली पार्ले, बहुत सारी जगह है, बॉम्बे, बॉम्बे भी है उसमें। तो सेवन आइलैंड्स को एक साथ मिला करके मझगांव, कोलाबा, लिटिल कोलाबा, बॉम्बे, माहे, ठीक है, सॉरी माहे कह दिया मैंने, महीम, ठीक है, तो सब जगहों को मिला करके, आइलैंड्स को मिला करके एक प्रॉपर बनाया गया बॉम्बे को। अब बॉम्बे की कहानी हम बाद में देखेंगे डिटेल्ड में, बस आपको अभी यहाँ तक इतना समझना था, ठीक है, समझ गए। तो क्या पूछा है, ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी ने बम्बई किसे लिया था? ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी ने बम्बई किससे लिया था? तो पुर्तगालियों से लिया था, ठीक है। किस ईयर में लिया था? 1668 में लिया था, ठीक है। चलो इसको चाहो तो लिख लेना एक बार, ठीक है। आगे बढ़े। हम्म। भारत में 1613 में अंग्रेजों ने अपनी पहली फैक्ट्री कहाँ स्थापित की? पहली फैक्ट्री कहाँ लगाई इन्होंने? 1613 में सूरत में लगाई, ठीक है। दूसरी फैक्ट्री 1616 में कहाँ लगाई? मसूलीपट्टनम में लगाई। ये कहाँ है? आंध्र प्रदेश में। इसी को मछलीपट्टनम भी लिखा रहता है, अगर मछलीपट्टनम लिखा हो तो कंफ्यूज मत होना, मछलीपट्टनम भी लिखा रहता है, ठीक है। चलो, where in India did the British establish their first factory, ठीक है। चलो, भारत में पुर्तगाली शक्ति का वास्तविक संस्थापक मैंने बताया है, रियल फाउंडर कौन है? अल्फोंसो डी अल्बुकर्क को माना जाता है। अल्फोंसो डी अल्बुकर्क की टाइमलाइन भी बताई है, 1509 से लेके 1515 तक ये रहा था, ठीक है। तो who was called the real founder of Portuguese company, Alfonso de Albuquerque, ठीक है। पहला कौन था? फ्रांसिस्को डी अल्मीडा था, मैं पढ़ा चुका हूँ, ठीक है। चलो, बार बार एक ही चीज को रिपीट करना सही नहीं लगता। हाँ, बहुत बेहतरीन question. Who among the following was the founder of Calcutta? Calcutta का फाउंडर कौन है? तो कैलकाटा का फाउंडर है, इनका नाम है सर जॉब चार्नॉक। आपने, मैंने पढ़ाया था आपको कि, अ, हम्म, गवर्नर बंगाल का पहला कौन था, तो सर चार्ल्स अय्यर का नाम मैंने पढ़ाया था। तो सर चार्ल्स अय्यर इनके दामाद हुआ करते थे जॉब चार्नॉक के, ठीक है। जॉब चार्नॉक बेसिकली, अ, हेड थे जो कासिम बाजार की जो फैक्ट्री थी वो हेड थे। कौन हेड था? जॉब चार्नॉक हेड हुआ करते थे। तो कलकत्ता को जैसा आप जानते हैं तीन जगहों को मिला के बनाया गया है, तीन जगहों को मिला के बनाया गया है, ठीक है। सुतनती, कालीकत्ता और गोविंदपुर, इन तीन जगहों को मिला के क्या बनाया गया है? कलकत्ता को बनाया गया है, ठीक है। तो कलकत्ता का फाउंडर कौन है? जॉब चार्नॉक है। कुछ और भी आप याद रख सकते हैं, जैसे बॉम्बे का फाउंडर, बॉम्बे का फाउंडर माना जाता है गैरार्ड ऑंगियर को, ठीक है। उसी तरीके से मद्रास का फाउंडर, ठीक है, अगर आपसे मद्रास का फाउंडर पूछ लिया जाए तो मद्रास का फाउंडर कौन था? फ्रांसिस डे थे, ठीक है। उसके अलावा अगर आपसे दिल्ली का फाउंडर पूछ लिया जाए तो दिल्ली का फाउंडर कौन था? दिल्ली का फाउंडर माना जाता है बेसिकली एडमंड लुटियंस को माना जाता है। मॉडर्न दिल्ली का फाउंडर एडमंड लुटियंस और हर्बर्ट बेकर को माना जाता है।
ठीक है, नोट कर लेना इतनी चीजें। विलियम नॉरिस एक ट्रैवलर था, गैराडोंगियर हो गया, चार्ल्स अय्यर तो जॉब चार्नॉक के मैंने क्या बताया दामाद हुआ करते थे, सन इन लॉ थे इनके, जो 1700 में पहले गवर्नर बनाए गए बंगाल के। ठीक है, इतना नोट कर लेना कहीं पे एक जगह। ठीक है, बॉम्बे का गैराडोंगियर, मद्रास का फ्रांसिस डे, दिल्ली का एडमंड लुटियंस और हर्बर्ट बेकर। ठीक है, तो यहाँ क्या पूछा था, यहाँ पूछा था कलकत्ता का संस्थापक कौन था, तो कलकत्ता का संस्थापक जो कि कासिम बाजार फैक्ट्री का हेड था, उसका क्या नाम था, जॉब चार्नॉक। ठीक है, किस ईयर, अगर ईयर अगर आपसे पूछा जाए जॉब चार्नॉक ने कब बनाया, तो ये ईयर था 1698। कौन सा ईयर था, 1698 था। ठीक है, चलो, सत्यार्थ प्रकाश किसके द्वारा लिखा गया, बहुत फेमस क्वेश्चन है। तो ये लिखा गया है राजा राम मोहन रॉय द्वारा। एक मिनट, बहुत फेमस किताब रा-, राम मोहन रॉय द्वारा, अगर मुझे ईयर याद नहीं आ रहा है तो 1822 में शायद इसको लिखा गया था। ठीक है, सत्यार्थ प्रकाश किसने लिखी है, राजा राम मोहन रॉय ने लिखी है। ठीक है, बहुत फेमस बुक है, हिंदी में लिखी, सॉरी बंगाली लैंग्वेज में है ये। ठीक है, सत्यार्थ प्रकाश का मतलब क्या होता है, सत्य पे प्रकाश, आपको सत्य पे क्या करना है, प्रकाश डालना है। ठीक है, चलो, लोकहितवादी उपनाम से किससे जाना जाता है, तो लोकहितवादी उपनाम से गोपाल हरि देशमुख को जाना जाता है। किसको जाना जाता है, गोपाल हरि देशमुख को जाना जाता है। आपसे कहीं पर भी पूछे लोकहितवादी किसको जाना जाता है, तो गोपाल हरि देशमुख को जाना जाता है। ठीक है, किसको, गोपाल हरि देशमुख। ठीक है, अगर आपसे पूछा जाए लोकनायक कौन है, तो लोकनायक कौन है, जयप्रकाश नारायण, जयप्रकाश नारायण सिन्हा पूरा नाम। चलो ठीक है, तो लोकहितवादी किसको कहा जाता है, गोपाल हरि देशमुख को माना जाता है। वो सत्य प्रकाश वाला जो था ना, वो एक बार ईयर उसका चेक कर लीजिएगा, मैं को देख लूंगा तो मैं आपको देख के बता दूंगा। ठीक है, फिर उसमें सत्य प्रकाश फिर कभी आएगा तो हम और डिटेल में उसको देख लेंगे। ठीक है, प्रिंसिपल ऑफ जीसस, सत्य प्रकाश, बहुत सारी बुक थी। अ, ब्रह्मवाद के ऊपर उन्होंने किताब लिखी, वेदांत सार लिखा, बहुत सारा किताब है उनका। ठीक है, निम्नलिखित में से which of the following were defeated in the war the British defeated the French, French को किस वॉर में डिफीट किया? तो बहुत इजी क्वेश्चन है। अगर आपको 1707 याद हो, बैटल ऑफ वांडीवाश या वांडीवाश का युद्ध कहा जाता है, वांडीवाश की लड़ाई। ईयर कौन सा था, अगर आपको ईयर याद आ रहा हो तो 1760 एडी। ठीक है, क्या क्वेश्चन था, which of the following war defeated in the war the British defeated the French 1768 battle of Wandiwash. निम्नलिखित में से किस युद्ध तरह परास्त कर दिया गया था, वांडीवाश के युद्ध में। ठीक है, चलो, बेसिन की संधि पर हस्ताक्षर किसके मध्य हुआ? 1802 में लिखा है, तो 1802 में किसके मध्य हुआ होगा? तो अंग्रेज तथा बाजीराव द्वितीय के बीच में। किसके हुआ होगा? अंग्रेज और बाजीराव द्वितीय बीच में बेसिन की संधि, ठीक है। बेसिन की संधि किसने की है? अंग्रेज तथा बाजीराव द्वितीय के बीच में हुई थी। अगर आपको याद हो second Anglo Maratha war, second Anglo Maratha war अगर आपको याद आ रहा हो तो वो इसी ईयर में हुआ था, ठीक है। बेसिन की संधि, इसके बाद, इसके बाद सेकंड मराठा वॉर हुआ था 1803 से लेके 1805 तक, ठीक है। तो 1802 में बेसिन की संधि क्या होती है? बेसिन की संधि वो मराठा वाले चैप्टर में हम डिटेल में देखेंगे, ठीक है। चलो, the grand old man of India किसको कहा जाता है? Who in the following proponent theory of प्रतिपादन किया धन निकासी का सिद्धांत, इसको कहते हैं ड्रेन ऑफ वेल्थ की थियोरी। क्या कहा जाता है? ड्रेन ऑफ वेल्थ की थियोरी। तो ड्रेन ऑफ वेल्थ की थियोरी किसने दी है? दादा भाई नारोजी ने दी है। दादा भाई नारोजी को grand old man of India भी कहा जाता है। तीन बार ये कांग्रेस के प्रेसिडेंट रहे थे, ठीक है। बहुत कुछ इन्होंने किया है, इनके बारे में हम पढ़ेंगे मॉडर्न हिस्ट्री में बहुत डिटेल्ड फॉर्म में, ठीक है। ड्रेन ऑफ वेल्थ मतलब धन का निष्कासन। आपने पाइप देखी है, वो वाली वॉशिंग मशीन वाली पाइप देखी है? एक पाइप जो होती है पीछे लगी रहती है, इससे पानी जाता है नीचे। तो उसी तरीके से जो पैसा था, ड्रेन का मतलब क्या होता है? ड्रेन का मतलब होता है किसी को निकालना, ठीक है। तो पैसे का निष्कासन, जो भारत से जो पैसे निकल रहे थे वो कहाँ जा रहे थे? इंग्लैंड या फिर ब्रिटेन जा रहे थे। तो उन्होंने अपनी थियोरी में बताया यही चीज़। किसने बताया? दादा भाई नारोजी ने बताया, ठीक है। और भी लोग हैं, दादा भाई नारोजी इस फील्ड में बड़ा नाम है, एम जी रानाडे का नाम हम इस फील्ड में सुनेंगे, आर सी दत्त का नाम हम सुनेंगे, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। Which are the following the first British ship to reach India? Bharat पहुंचने वाली पहली ब्रिटिश शिप कौन थी? इसको क्या नाम था इसका? रेड ड्रैगन, ठीक है। इसी को हेक्टर भी कहा जाता है। Which are the following the first British ship to reach India? Red Dragon या फिर हेक्टर। अगर नॉर्मली देखा जाए तो कौन आया था? तो सर विलियम हॉकिंस आए थे इससे। कौन आया था? सर विलियम हॉकिंस, ठीक है। टाइमलाइन आपको पता ही होगी, 1608 से लेके 1611 तक रहे थे, ठीक है।
चलिए, ये आंसर लिखा हुआ है। Last but not the least, who in the following was the king of India at the time of formation of British East India Company? तो ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी का जो गठन हुआ था वो हुआ था 1600 एडी में, 1600 एनी डोमिनी में, ठीक है। और वहां का शासक कौन था? जब लंदन में इसको गठित किया गया तो वहां का शासक कौन था? वहां का शासक था क्वीन एलिजाबेथ वन, ठीक है। थोड़ी राइटिंग में गंदी है, धीरे बोर्ड स्पेस बोर्ड पे लिखते लिखते सही हो जाएगी, कोई बात नहीं, ठीक है। तो 1600 में कौन था? अगर आपको अकबर का टाइमलाइन याद हो, 1556 से लेकर के 1605 तक था अकबर, तो 1600 उसी के बीच में आ रहा है, तो कौन था उस समय भारत का शासक? अकबर हुआ करता था, ठीक है। यहाँ पे भी लंदन में ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी गठन के समय भारत का निम्नलिखित में से कौन सा बादशाह था? कौन था? अकबर था, ठीक है। आई होप आपको ये वीडियो लेक्चर पसंद आया होगा। थैंक यू सो मच जो भी लोग मुझे देख और सुन रहे हैं, मुझे उम्मीद है कि आज का वीडियो लेक्चर आपको बहुत ज़्यादा पसंद आया होगा, ठीक है। हम ऐसे ही आगे भी सीरीज़ लेके आएंगे, यूनिट 2, 3, 4, 5, 6 एकदम डिटेल्ड फॉर्मेट में सारा देखेंगे। और एग्जाम में एक भी क्वेश्चन अगर आप MCQ मतलब के लिए ऑप्ट कर रहे हैं किसी भी सेमेस्टर में, ठीक है, तो MCQ में लगभग लगभग अगर आपके फॉर एग्जाम्पल 100 क्वेश्चन होते हैं तो हम लगभग कोशिश करेंगे कि आपकी 80 या 90 कम से कम क्वेश्चंस क्या हो जाएं, सही हो जाएं, ठीक है। ये मैं पूरी के पूरी तरीके से वादा करता हूँ। अभी आज के इस वीडियो लेक्चर में आपको मैं पढ़ाने का टेक्निक या कैसे मैं पढ़ाता हूँ वो समझ में आया होगा, ठीक है। तो मैं यही टारगेट लेके चलूँगा कि जो भी लोग मुझसे पढ़े या जो भी लोग Target Gurukul से पढ़े उनके 80 से 90 मार्क्स आए, और ये सफल है, ठीक है। ये पूरी तरीके से हो सकता है, ऐसा नहीं है कि कोई मैं मनगढ़ंत बात कर रहा हूँ। बस आपको क्या करना है, मैं सीरीज़ के साथ जुड़ना है और मैं सीरीज़ को अच्छे अच्छी तरह से कई बार देखना है। इससे आपको सारे के सारे क्वेश्चंस यहाँ पे मिलेंगे, वो एग्जाम में आप जाएंगे देखेंगे और आप खुश हो जाएंगे बहुत ज़्यादा, और आप आएंगे मुझे बताएंगे कि आपको कोई मेहनत नहीं करनी पड़ी, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें आज के इस वीडियो लेक्चर में थी। इसका नेक्स्ट पार्ट भी आएगा और भी कई सारे हम सीरीज़ लेकर आएंगे BA 3rd Semester के लिए और भी सेमेस्टर्स के लिए, ठीक है। मैं बेसिकली History पढ़ाता हूँ तो मैं MCQ सीरीज़ लाऊंगा History में जो भी चीज़ें हैं, ठीक है। थैंक यू सो मच जो भी लोग मैं सुना देख रहे हैं।